आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, यदि एक दर्पण को AB रेखा पर रखा जाए तो दी गई उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति का सही प्रतिबिंब होगी? आपकी प्रश्न आकृति ये दी गई है, इसके लिए यहाँ पे एक दर्पण रखा जा रहा है। तो अब इसका जो प्रतिबिंब बनेगा इसके लिए चार विकल्प दिए गए हैं, विकल्प नंबर एक, विकल्प नंबर दो, विकल्प नंबर तीन, विकल्प नंबर चार। अब इसमें से देखना है कौन सा विकल्प आपका सही है। तो अगर हम दर्पण प्रतिबिंब की बात करें तो आपका जो दर्पण रखा जा रहा है वो यहाँ पर रखा जा रहा है। अगर हम दर्पण को यहाँ पे ऐसे रख देते हैं तो जो आपका दर्पण होगा ये हो गया। अगर हम इस दर्पण में जो दर्पण के हिसाब से जो प्रतिबिंब आपका बनेगा उसको आपको देखना है कि ये कौन से विकल्प में दिया गया है। अब आपका जो दर्पण बन रहा है, मतलब दर्पण से जो प्रतिबिंब बन रहा है वो कुछ इस प्रकार का है। अगर हम इसको देखें तो आपका जो दर्पण पे प्रतिबिंब बन रहा है तो ये ऐसे बनेगा। जो प्रतिबिंब बनेगा आपका इस प्रकार से बनेगा, क्योंकि देखिए दर्पण से जो ये त्रिभुज है ये नज़दीक है, तो आपका ये त्रिभुज भी आपका दर्पण से नज़दीक होना चाहिए। उसके बाद दर्पण से ये जो वृत्त बन रहा है ये थोड़ा दूर है, तो आपका वृत्त भी ये दूर होना चाहिए। अगर हम विकल्प नंबर एक को देखें तो आपके विकल्प नंबर एक में त्रिभुज बन रहा है नज़दीक दर्पण के, उसके बाद वृत्त बन रहा है, तो विकल्प नंबर एक आपका सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि विकल्प नंबर एक ही जो है वो आपका जो ये प्रतिबिंब दिया गया है उसका सही रूप है। अगर हम विकल्प नंबर दो की बात करें तो इसमें पहले वृत्त बन जा रहा है, क्योंकि आपका दर्पण तो यहीं पे रहेगा ना। अगर दर्पण पर रहेगा तो फिर यहाँ पे आपका त्रिभुज बनना चाहिए था, जहाँ पे वृत्त है वहाँ पे त्रिभुज बनना चाहिए था, इसलिए विकल्प नंबर दो भी आपका गलत हो गया। विकल्प नंबर तीन इसलिए गलत हो गया क्योंकि ये त्रिभुज आपका गलत है, त्रिभुज उल्टा बन गया है और वृत्त भी गलत जगह बना है। वृत्त को यहाँ होना चाहिए था, त्रिभुज भी यहाँ होता और ये त्रिभुज भी उल्टा है, इसलिए विकल्प नंबर आपका तीन भी गलत हो गया। और विकल्प नंबर चार भी गलत हो जा रहा है क्योंकि यहाँ पे त्रिभुज होना चाहिए पहले खाने में, इसलिए विकल्प नंबर आपका चार गलत हो गया। इस प्रश्न की जो आपकी उत्तर आकृति होगी विकल्प नंबर एक होगी, इसलिए आपका विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।